Satyamev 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 Jayate. Satyamev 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 Jayate.
Welcome back दोस्तों, जब एक अपराधी सत्ता में आता है तो वो कानून से किस तरह खिलवाड़ करता है ये तो हम समझ चुके हैं, लेकिन वो नेता जो सच्चा है, ईमानदार है और अच्छा काम करने की कोशिश कर रहा है, ऐसे माहौल में उस पर क्या बीतती है।
15 जून 2013 के दिन बिहार के पूर्णिया जिले में सुबह से ही लोग इकट्ठा होना शुरू हो गए थे। मौका था चार बार एमएलए रह चुके लोकप्रिय नेता अजीत सरकार की पंद्रहवीं पुण्यतिथि का। उन्हें याद कर इलाके की जनता का दिल एक बार फिर भारी हो आया था।
वो मसीहा थे,
भगवान समझिए, भगवान का तरह था।
सबका दुख को वह सुनते थे, किसी कोई बीमार है तो उसको इलाज जाके करवा देते थे।
अजीत सरकार जनता से अलग उनके ऊपर बैठे कोई नेता नहीं थे, बल्कि जनता का एक हिस्सा थे। अपनी निजी जिंदगी उसी सादगी और अभाव में गुजारते थे जिस तरह वो जनता जिसका वो प्रतिनिधित्व करते थे।
अजीत सरकार ने लाके यहाँ बसाया हम लोग को, क्योंकि हम लोग बेघर थे।
अजीत सरकार के जैसा खोजेंगे तो सातों जन्म में नहीं मिलेगा।
आखिर में गरीबों के हक की लड़ाई लड़ने वाले इस निडर नेता ने एक दिन उनके लिए अपनी जान की कुर्बानी भी दे दी। आज बची है तो बस लोगों के दिलों में उनकी यादें और आंखों में आंसू।
अब हम समझते हैं कि हमारा दुनिया में अब कोई नहीं।
ये अजीत दा चला गया, मेरा बाप माँ चला गया से।
वो गरीब का चिराग थे, वो चिराग बुझा गया।
ऐसा क्या था अजीत सरकार में जो आज पंद्रह साल बाद भी पूर्णिया की जनता उनकी कमी महसूस करती है।
दोस्तों, इस वक्त हमारे साथ हैं अजीत सरकार जी के बेटे अमित सरकार। अमित जी, आपने उन्हें नेता के रूप में नहीं, एक पिता के रूप में देखा है। हमें बताइए कि आपके बचपन में आपके घर में क्या माहौल था, कैसा माहौल था?
हमारे पिताजी 1980 में चुनाव जीते थे और 1980 से लेके वो चार बार चुनाव जीते। 15 साल इलेक्शन जीतने के बाद वो खुद आपका घर नहीं खरीद पाए। हम लोग भाड़ा के घर पे रहते थे जिसका किराया था 600 रुपया और हमारा घर चलता था चूँकि हमारी माँ जो है वो टीचर थी।
जी अमित जी, आपके बचपन की कोई यादें हैं अप, अपने पिताजी के साथ जो आप हमसे बांटना चाहेंगे?
हमारे पूर्णिया में मैं क्रिकेट खेलता था और क्रिकेट में एक बार मैच हुआ, फाइनल मैच था जिसमें चीफ गेस्ट के हिसाब से बाबूजी को बुलाया गया था और साथ में मुझे अवार्ड भी मिलना था पापा के हाथों।
हम्म। जी। जी।
तो पापा आए नहीं उस मैच में।
अच्छा।
बाद में जब उनकी मुलाकात हुई, एसपी आए हुए थे घर पे, तो ने उन्होंने बाबूजी से पूछा कि अजीत दा आप आए नहीं, हम लोग सब वहीं पे थे। तो उन्होंने कहा कि मेरा बेटा वहाँ पे खेल रहा था, वहाँ पे जाएंगे उसको अवार्ड देंगे तो लगेगा कि हम प्रमोशन कर रहे हैं उसका, हाँ इसलिए वो नहीं गए।
इसलिए वो नहीं गए।
तो मैंने पापा से कहा ठीक है एक काम कीजिए, आप मुझे क्यों प्रमोट कीजिएगा, इलेक्शन के टाइम में मैं भी आपको प्रमोट नहीं करूँगा। <laughs> तो उनसे जो मैंने कहा तो उन्होंने हंसते हुए कहा कि बेटा देखो, अगर तुम मुझे प्रमोट नहीं करोगे तो क्या हुआ, मेरा तो हजारों हजार बेटा है पूर्णिया ज़िले में, वो लोग करेगा।
अच्छा, आपको क्या याद है कि जब वो इलेक्शन लड़ते थे तो किस तरह से इलेक्शन लड़ते थे?
चुनाव लड़ने के लिए पापा के पास पैसा नहीं था, तो वो लाल गमछा खरीदते थे और लाल गमछा खरीद के वो हर चौक चौराहे पे लगा देते थे, रख देते थे कि चुनाव लड़ना है, पैसा नहीं है, जो मुझे एक वोट देगा वो मुझे नोट का एक सिक्का वहाँ रख दो, एक रुपया का एक सिक्का रख दो गमछे में।
वो गमछे में।
इंस्ट्रक्शन दिया गया था लोगों को एक ही सिक्का लेना। तो सभी ने कहा भैया कि अगर ज़्यादा पैसा आएगा तो हम लोगों को कैंपेन में भी मदद मिलेगा। तो बोला नहीं, अगर चुनाव के पहले हमको पता चल जाएगा कि हमको कितना वोट मिलेगा, अगर हम लोग एक एक सिक्का जमा कर लेते हैं। तो एक एक सिक्का जमा करके वो अपना चुनाव लड़ते थे। जब सारे नेता घूमते थे तो वो घर पे बैठते थे। तो उनका कहना था अरे प्रचार के लिए तो हम इतना पाँच साल तक प्रचार ही करते रहे हैं, जो काम किए उसी से प्रचार होता है। तो आ, मेरा जो काम है मेरे शब्द से ज़्यादा निकलता है।
जी अमित जी, मैं समझ सकता हूँ कि ये आपके लिए ये बयान करना कितना मुश्किल होगा, पर क्या आप उस दिन के बारे में आप हमें बताना चाहते हैं जिस दिन आपके पिताजी की हत्या हुई?
देखिए, ये चौदह जून 98 में हुआ था। तो किसी ने घर में आके बोला कि अजीत दा को मार दिया, तो मैं वहाँ से भागना शुरू कर दिया। वहाँ रास्ते में गाड़ी लेफ़्ट साइड में जो थी वो खड़ी थी, साइड से शीशा उसा सब टूटा हुआ था। तो मैंने देखा वो इधर बैठे हुए और इस तरह से झुक के नीचे, जो उनका हाथ पकड़ने गया ना, तो हाथ के अंदर उनको 107 गोली मारा मारा गया था।
107 गोलियां मारी।
107 गोली। तो जब उनको मैं पकड़ने गया तो मैं पकड़ नहीं उन पाया, उनका हाथ जो था इधर से नाला टाइप का बन गया था, तो मेरा हाथ जो था उसके अंदर चला गया और उनको अपने तरफ खींचा और नीचे देखा तो देखा माथा का पूरा सब गिरा हुआ है। शाम में पाँच सवा पाँच बजे ये घटना घटी थी। साढ़े आठ नौ बज गए तब तक में बहुत सारे पूरा पूर्णिया अपने आप बंद हो गया, पूरा रास्ता बंगाल तक का रास्ता जो है बंद हो गया। और उनके अंदर इतना आक्रोश था, शहर के बीच में चौक में जाके मैंने हाथ जोड़ के उस दिन रात को ये कहा कि देखिए कि अगर एक भी घटना घटती है तो पूरे पिताजी का जो काम किया हुआ सब बर्बाद हो जाएगा। मैं अपना पिताजी खो चुका हूँ, किसी और का किसी को खोना नहीं है। इतना ज़्यादा लोग उस समय में आक्रोश में थे, लेकिन एक चीज़ सही लगा कि उनके सिद्धांतों को तोड़ा नहीं लोगों ने, किसी ने नहीं तोड़ा।
किसी ने नहीं तोड़ा। जो हत्यारे थे उनके, वो पकड़े गए, उनके साथ पता चला कि कौन हत्यारे थे?
पूर्णिया से एक पूर्व सांसद थे पप्पू यादव, उनको लोअर कोर्ट से उनको सज़ा दिया गया, सज़ा दिया गया।
हम्म। सजा दिया गया,
ये दस साल पहले की बात है। आज फिर अभी पिछले साल हाई कोर्ट से उनको बाइज्जत बलि कर दिया गया।
बरी किया गया,
जी सर, देखिए ये चौदह साल के बाद अगर केस इस माहौल पे हो तो जो आम इंसान है उनका क्या होगा? तो हम किस तरह से, किससे हम इंसाफ मांगे?
मांगेंगे।
हमारे पापा जो थे वो 1980 से चुनाव जीतते हुए थे, आए थे, तो 80 में पहली बार जीता, 85, 90, पप्पू यादव 95 में पापा के अगेंस्ट पूर्णिया से खड़ा हुआ और उसने 95 का इलेक्शन वो हार गए, पापा, हाँ, पाप, पापा जीत गए।
अच्छा, वो हार गए, वो पापा जीत गए,
हमारे यहाँ पे चूँकि ग्रामीण एरिया है तो वहाँ पे ज़मींदारों का बड़ा बड़ा ज़मीन है, ज़मींदार के अपने नाम से ज़मीन है, उसके बेटे के नाम से ज़मीन है, कुत्ते के नाम से ज़मीन है, लेकिन जो गरीब आदमी है उसके नाम पे उसके पास घर रहने का भी कहीं जगह नहीं है। तो इसको सीलिंग की ज़मीन को देख के बाबूजी ने उसी ज़मीन पे उन्होंने घर बसाया। पूरे पूर्णिया में कम से कम नहीं भी हजारों हजार, आप बहुत सारे ऐसे आपने सुना पहले उन्होंने कहा उन्होंने मेरा घर बसाया। ये काम भारत सरकार का था, बिहार सरकार का था। सैतालीस से लेके कोई भी सरकार उसको नहीं करा पाया, ठीक से लागू नहीं करा पाया, जो अजीत सरकार ने दो साल में कर दिया।
जो बाबूजी ने करा है।
और उधर से ज़मींदारों के को ये डर था कि आज उसने इतना इतना ज़मीन निकाल के इतना हज़ारों लोगों को बैठा दिया, कल हम लोगों का ज़मीन चला जाएगा। तो जो आदमी ज़मींदारों के खिलाफ, बाहुबलियों के खिलाफ, करप्शन के खिलाफ बीच में खड़ा रहे,
गलत लोग आगे कैसे बढ़ेंगे?
गलत लोग आगे कैसे बढ़ेंगे? क्योंकि वो कभी किसी से नहीं डरते थे, क्योंकि उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया था ज़िंदगी में।
जी हाँ, जी हाँ।
और लास्ट में जब मैं, जब उनका, जब मैंने बॉडी देखा, वो उनके मुंह चेहरे पे एक हंसी थी। और ये किसी को भी मैं बोलता हूँ कि आदमी जब 107 गोली लगने के बाद भी उनके चेहरे पे जब मैं, वही चेहरा जो है हम लोगों को वो हौसला देता है।
अमित जी, हमारी यही दुआ है कि हर बेटे को अजीत सरकार जैसा पिता मिले। ये देश उनको कभी नहीं भूलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने का। Thank you so much.
दोस्तों, मान लीजिए एक चुनाव में तीन उम्मीदवार हैं, एक साफ सुथरा है, दूसरा दूसरे पे कुछ छोटे मोटे इल्ज़ाम हैं और तीसरा नामी गुंडा है, तो आप किसको वोट देंगे? चलिए आप हाथ उठा के मुझे बताइए कि साफ छवि वाले नेता को कितने लोग वोट करेंगे? तकरीबन सभी। आप लोग सब सच बोल रहे हैं ना, झूठ तो नहीं बोल रहे हैं? सच बोल रहे हैं। तो लगभग हम सब मानते हैं कि एक अच्छे और सच्चे उम्मीदवार को हम चुनेंगे। चलिए दोस्तों, अब हम देखते हैं कि हम हिंदुस्तानी इस मामले में कितने सच्चे हैं। अब हम जुड़ेंगे थ्री जी लिंक के जरिए वॉशिंगटन में डॉक्टर मिलन वैष्णव के साथ, जिन्होंने पिछले 10 साल के इलेक्शन रिजल्ट्स पे रिसर्च की है। मिलन जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि आपने जो रिसर्च की है इलेक्शंस के नतीजों पर, वो कितने बड़े पैमाने पे की है और आपके रिसर्च में क्या सामने आया?
Starting in 2003 up until 2009, I've looked at 35 state elections in 28 states, including the two national elections of 2004 and 2009.
2003 से लेके 2009 के बीच मैंने 28 राज्यों में हुए 35 विधानसभा चुनावों के नतीजों पर रिसर्च की। इसमें 2004 और 2009 में हुए दो लोकसभा चुनाव भी शामिल थे।
So in total, that encompasses data on about 60,000 aspirant candidates in India.
यानी 60,000 उम्मीदवारों का डेटा देखा। अगर उम्मीदवार पर एक भी आपराधिक मामला दर्ज नहीं है तो उसकी चुनाव जीतने की संभावना थी सात प्रतिशत।
Didn't have any criminal case, you have about a 7% chance of winning an election. Now, if you have one criminal case, of minor variety, you have a 19% chance.
लेकिन अगर उस पर एक आध छोटे मोटे अपराध का मामला दर्ज है तो उसकी जीतने की संभावना 19 प्रतिशत हो जाती है।
And if you have a serious charge, you have a 25% chance of winning an election.
और अगर उम्मीदवार पर कोई गंभीर आपराधिक मामला दर्ज हो तो चुनाव जीतने की संभावना बढ़कर 25 प्रतिशत हो जाती है।
So it seems that as the severity of the charges goes up, your likelihood of winning elections goes up correspondingly.
मतलब जितना बड़ा उम्मीदवार का गुनाह, उतनी उसकी जीतने की संभावना ज्यादा।
Unfortunately, the situation at the state level is not much better than at the Lok Sabha.
बदकिस्मती से राज्यों के स्तर पर भी हालात लोकसभा से बेहतर नहीं है।
Candidates with criminal cases were more than three times as likely to win elections as those who had no against them.
एक अपराधी की चुनाव जीतने की संभावना एक बेदाग या साफ उम्मीदवार से तीन गुना ज्यादा पाई गई।
तो क्या आप ये कह रहे हैं कि एक क्रिमिनल के इलेक्शन जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं?
Significantly more likely at all levels in all parts of the country.
ज्यादा नहीं, बहुत ज्यादा। देश के हर इलाके में हर स्तर पर यही हाल है।
चलिए डॉक्टर मिलन, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने का। Thank you so much.
Thank you for having me.
दोस्तों, सोचने की बात है, जिस उम्मीदवार के खिलाफ संगीन आरोप दर्ज हैं उसके जीतने की संभावना तीन गुना ज्यादा है। और ये एक बहुत बड़ी वजह है कि सियासी पार्टीज बेझिझक ऐसे उम्मीदवारों को टिकट देती हैं। लेकिन हम जनता क्यों ऐसे दागी उम्मीदवारों को वोट देती है, उन्हें जिताती है? ये समझने के लिए आइए बात करते हैं उत्कर्ष सिन्हा जी से। उत्कर्ष जी एक अनुभवी पत्रकार हैं और उन्होंने इस विषय को बहुत करीब से देखा है। उत्कर्ष जी, जब हम अपने आप को पूछते हैं कि क्या हम दागी नेता को वोट देंगे, तो हमारे मन में जवाब आता है नहीं, पर फिर भी ये दागी नेता जीत जाते हैं। क्या लोग जानते नहीं कि जिस नेता को वो वोट दे रहे हैं वो दागी है?
बहुत साफ जानते हैं। जो भी कैंडिडेट इलेक्शन लड़ने आता है उस कैंडिडेट के बारे में उस कंस्टिट्यूएंसी के लोग सबसे ज़्यादा जानते हैं।
जी।
और ख़ासतौर से अगर एक अपराधी है तो वेल नोन फेस है।
तो ये क्यों हम उसको फिर वोट क्यों देते हैं?
जाति, जाति एक बहुत बड़ा सच है इस हिंदुस्तान में, और अगर आप देखिए क्रिमिनल्स के रिकॉर्ड तो आप ये पाएंगे कि वो पर्टिकुलर कंस्टिट्यूएंसी भी उसके सजातीय लोगों का वोट परसेंटेज वहाँ ज़्यादा है। और समझ इस तरह से बनी हुई है कि चोर तो भाई साहब सब हैं, तो जो अपनी बिरादरी वाला है उसी को क्यों नहीं,
उसी को चुन लेते हैं फिर। तो इन अपराधियों का राजनीति में आना कब शुरू हुआ?
1970 के आखिरी दौर भारतीय राजनीति में बहुत महत्वपूर्ण रहा है। उसके बाद इनकी एंट्री तेज हुई
अच्छा, लेट सेवेंटीज में
लेट सेवेंटीज़ में। उसके पहले इनका काम होता था बूथ कैप्चरिंग तक थे, बूथ कैप्चरिंग करना अपने लीडर के लिए।
बूथ कैप्चरिंग करते थे। तो पहले ये जो अपराधी थे या जो गैंगस्टर्स थे ये सपोर्ट करते थे।
पहले ये सपोर्टर थे, जैसे जमींदार का लठैत होता है वैसे ये नेता के लठैत थे। फिर थोड़ा मजा आया, बोले अच्छा नेताजी तो ताकत हमारी और मजा ले रहे हैं आप, तो मैं क्यों नहीं भाई। जब भीड़ मैं जुटा रहा हूँ, जब चंदा मैं जुटा रहा हूँ, गोली लाठी मैं चला रहा हूँ, तो भैया कुर्ता तुम क्यों पहनोगे, कुर्ता तुम क्यों पहनोगे, कुर्ता तो हम भी पहन सकते।
कुर्ता तुम क्यों पहनो?
अब वो कुर्ता पहन लिया भाई। तो जब इनस्टेबल गवर्नमेंट्स बनी तब इनकी ज़रूरत इसलिए बढ़ गई कि जिताऊ उम्मीदवार की खोज हर पार्टी करने लगा। और जिताऊ उम्मीदवार कौन? जिसके पास उसकी जात का वोट हो, उस वोट को डलवाने के लिए साम दाम दंड भेद हो और उसके पीछे पैसा हो।
हम्म।
पैसा काला ही पैसा होना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से इलेक्शन में पैसे खर्च होते हैं वो काला पैसा ही खर्च होता है। तो ये सारी चीज़ें ही विनेबिलिटी बना रही हैं।
जी जी।
अब अब दूसरा सवाल ये है कि क्यों ये लोग जीत रहे हैं जबकि नॉन अपराधी हैं।
हम्म हम्म जी।
माफ़ कीजिएगा, ये हम हम लोगों को खुद सोचना पड़ेगा, क्योंकि समाज जिस तरीके से इन अपराधियों को स्वीकार कर रहा है या रोल मॉडल बना रहा है। मैं आपको उदाहरण बताऊं कि जब हम लोग बचपन में थे तो अगर रिलेशन में किसी के घर में कोई गुंडा हो जाता था या बदमाश हो जाता था तो बाकी के ख़ानदान के लोग उससे रिश्ता तोड़ लेते थे।
जी जी। हम्म।
यहाँ तक हो जाता था कि शादी का कार्ड दिया तो उसमें लिख देते थे फलाने को छोड़कर, उनके लिए नहीं है क्योंकि ये गुंडे हैं, ये गुंडे हैं, हम नहीं चाहते रिश्ता नहीं।
क्योंकि ये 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 गुंडे हैं, हम इनसे हम नाता नहीं चाहते।
अब ये शादी का कार्ड आया, आरएसवीपी में क्या लिखा है?
हम्म।
बाहुबली ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर फलाने फलाने फलाने। बाहुबली उसने खुद लिख के भेज दिया आपको, है ना? वो खुद लिख के भेज दिया कि उससे उसका रुतबा अभी और बढ़ा है।
बढ़ गया।
तो साहब कुल मिला के बात यह है कि राजनीति वो गंगा हो गई है जिसमें एक डुबकी लगा ले कोई तो उसके सारे पाप धुल जाते हैं। अब साहब जब
तो मतलब गुंडों के साथ दोस्ती, उनके लिए इज्जत, दिल में इज्जत और प्यार।
अरे भाई लोग गर्व महसूस करते हैं और गर्व मन से महसूस करते हैं, ये भी मैं नहीं मानता।
फिर?
अब इसके पीछे एक और आपको चीज़ देखनी पड़ेगी।
जी।
जो जो हालत है सिस्टम का, आम आदमी बहुत कमज़ोर है। अब गरीब की ज़रूरत को कौन समझ रहा है? सरकारी व्यवस्था कतई नहीं समझ रही है। अगर मैं पावरफुल नहीं हूँ और मेरे पर कोई अत्याचार हुआ और मैं पुलिस स्टेशन गया, तो पुलिस स्टेशन के बाहर मुझे ऐसे बैठ के कितनी देर तक इंतज़ार करना है दरोगा जी का, ये मैं ही जानता हूँ। तहसील में मैं जाता हूँ अपनी कागज़ की नकल निकालने, तो उसके लिए मेरा कितना शोषण होता है और कितनी बार मैं अपनी दिहाड़ी छोड़ के जाता हूँ, ये मैं ही जानता हूँ। और जब मैं उस आदमी के पास जाता हूँ जिसका दरबार चल रहा है और वहाँ जाके बताता हूँ कि भैया हम फलाने बड़ा अत्याचार हो गया मेरे साथ, ये वो, ठीक है, वो भी अपना कैलकुलेशन देखता है, जात बिरादरी वोटर सब कैलकुलेशन देखता है और उसके बाद फिर वो सीधे थानेदार या तहसीलदार या बीडीओ को फ़ोन घुमा के और मैंने तबीयत से समझाता है।
फ़ोन घुमाता
अच्छा, मुझे क्या संतुष्टि मिलती है? मुझे लगती है कि जिस आदमी ने मुझे बेइज्जती किया, ऑन बिहाफ ऑफ मी वो बेइज्जत हो रहा है। ये अमिताभ बच्चन फिनोमेना है सब, angry young man.
Angry young man.
वो मुक्का मारते तो मेरे को लगता था कि मैं मार रहा हूँ, मार मैं भी नहीं पाता था और मारते वो भी नहीं थे। तो अब मेरा काम अगर हो गया,
किसी लेवल पे ये मतलब एक रॉबिन हुड फिगर भी बन जाते हैं कि गरीबों के लिए कुछ कर रहे हैं, ऐसा है?
बहुत वेल प्लांट कोशिश करते हैं।
लेकिन मसीहा बनते हैं वाकई में
ये होते नहीं हैं मसीहा, इसलिए नहीं होते हैं कि ये तो छोटी चीज़ हुई ना साहब, मगर इस छोटी चीज़ को दिखा के हमने लोकल तो अपना इमेज बना लिया, कितनी बड़ी लूट मैं करने जा रहा हूँ ये इस आदमी को पता ही नहीं है। इसलिए इस गलतफहमी में मेरे ख्याल से किसी को नहीं जीना चाहिए कि ये रॉबिन हुड है या मसीहा है।
या मसीहा है?
ये अपराधी है, अपराधी था और अपराधी ही रहेगा।
हम्म
मजे की बात क्या है भाई साहब कि इस तरह के लोग को जब हम पब्लिकली कहते हैं ना, जब हम लोग लिखते हैं, इनको बहुत अच्छा लगता है।
हम्म हम्म हम्म। कैसे?
ये चाहते हैं कि इनके बारे में लिखा जाए, इनकी इस इमेज के बारे में लिखा जाए।
अच्छा।
मैं आपको एक छोटा किस्सा बताऊं। पूर्वी उत्तर प्रदेश के एक, का एक शूटर था। वो शूटर बाद में एमपी हुआ, तो वो फ़ोन करता था अखबार के दफ्तर में, कहता भैया कई दिन से हमारे बारे में कुछ छपा नहीं है, कुछ कांड कर दें क्या? बोला इससे मार्केट वैल्यू बनी रहती है ना थोड़ी, चुनाव लड़ना है ना भैया। और एक नहीं है, ऐसे ऐसे बहुत किस्से आते हैं हम लोगों के सामने।
वो चाहते हैं कि लोग उनसे डरें।
वो चाहते हैं कि लोग मुझसे डरें, और वही डर, फियर साइकी को वो कैसे इनकैश करते हैं, ये हम लोग इलेक्शंस में देखते हैं।
जी जी। उत्कर्ष जी, आप बता रहे थे कि सेवेंटीज़ में ये अपने बल से बूथ कैप्चरिंग करते थे वगैरह, इसके इसके बाद अब क्या होता है?
अब देखिए इनके तरीके बदल गए हैं।
तो अब ये पैसे से खरीदते हैं। मैं आपको एग्जांपल बताऊं, एक एक बहुत renowned mafia don, shooter turn mafia turn two times MP, एक शादी में गए थे हम लोग और वहाँ पर वो भी आए थे। तो हमें लेके गए और गाड़ी का पिछला दरवाज़ा उन्होंने अपनी एस यू वी का खुलवाया और उसमें ढेर सारे बंडल पैक्ड साड़ियों के रखे हुए थे। बोले मेरे पास आज इतनी शादियों के निमंत्रण हैं, ये लोगों ने मुझे इनवाइट भेजा है, मेरी कंस्टिट्यूंसी के लोग हैं और मुझे जाना ही है, और हर साड़ी के साथ एक लिफाफा है जिसमें पाँच हज़ार रुपये हैं और जिसके दरवाजे पे जाऊंगा एक साड़ी और एक लिफाफा दूंगा। तो अब ये लूटते कहीं और से हैं और ये छोटे-छोटे पैसे देके आदत बना दी है इन्होंने एक वोटर्स की, वो हमारे लिए पैसा देता रहेगा।
वोटर्स की, देता रहेगा,
और ये किसको सोचना है? ये सोचना हमको है।
हमको है, बिल्कुल सही।
और हम इसलिए नहीं सोचते हैं ये बात क्योंकि समाज का विखंडन जिस तरह से हुआ है उसमें समाज में हम नाम की चीज़ ख़त्म हो चुकी है।
मैं
तो जब मैं मैं हूँ तो हमारी भलाई की बात हम कर कैसे सकते हैं?
बिल्कुल सही कहा। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने का उत्कर्ष जी। दोस्तों यहाँ पर लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, जल्द हाजिर होते हैं।